Hello everyone, Tikles academy YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में parabola by rectangular method ये टॉपिक को हम आगे बढ़ाएंगे और आज हम इसका फोर्थ प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन क्या रहेगा उसके लिए? क्वेश्चन रहेगा draw a parabola circumscribing an isosceles triangle ABC of base 80 mm and altitude 50 mm। तो देखिए क्वेश्चन आपके सामने है, इसका सॉल्यूशन हमें ड्रॉ करना है और सॉल्यूशन ड्रॉ करने का टेक्निक बिल्कुल वैसा ही रहेगा जैसा हमने इसके पहले के प्रॉब्लम्स में यूज किए थे। सबसे पहले हम क्वेश्चन पढ़ेंगे, क्वेश्चन में क्या डाटा दिया है वो हम पहले चेक करेंगे, then after इसका सॉल्यूशन बनाएंगे। क्वेश्चन हमने आज के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से भी आप देख सकते हैं। तो क्वेश्चन में लिखा है ड्रॉ अ parabola circumscribing, देखो वर्ड लिखा है सर्कमस्क्राइबिंग। सर्कमस्क्राइबिंग मतलब आउटसाइड, मतलब बाहर से, ठीक है। Circumscribing an isosceles triangle of base 80 and altitude 50। Altitude 50 इसका मतलब उसका हाइट है, ट्रायंगल का हाइट है 50। तो हमें आइसोस्केलस ट्रायंगल के बाहर से होते हुए एक पैराबोला ड्रॉ करना है, ऐसा क्वेश्चन में लिखा है। और कौन से मेथड से ड्रॉ करना है ऐसा क्वेश्चन में लिखा हुआ नहीं है। पैराबोला ड्रॉ करने के दो तीन मेथड होते हैं, जैसे रेक्टेंगुलर मेथड या बोलो ऑब्लोंग मेथड, फिर दूसरा है टेंजेंट मेथड, तीसरा है डायरेक्ट्रिक्स एंड फोकस मेथड। कौन से मेथड का यूज करना है ये क्वेश्चन में मेंशन नहीं है, तो ये पूरा चॉइस आपका है कि आपको इसको कौन से मेथड से ड्रॉ करना है। तो फिलहाल हम इसको रेक्टेंगुलर मेथड यानी ही by using oblong method draw करेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हमें एक आइसोस्केलस ट्रायंगल ड्रॉ करना पड़ेगा। आइसोस्केलस ट्रायंगल क्या होता है? जो ट्रायंगल के दो साइड और दो एंगल सेम होते हैं, ऐसे ट्रायंगल को आइसोस्केलस ट्रायंगल कहते हैं। तो पहले हम आइसोस्केलस ट्रायंगल बनाएंगे और फिर उसके बाहर से हम पैराबोला ड्रॉ करने के लिए कंस्ट्रक्शन करेंगे। तो ये देखिए ट्रायंगल ड्रॉ करने के लिए हमने ट्रायंगल का बेस यहां बना लिए है 80 mm का, और हम इसको नेमिंग दे देंगे, that is base का नाम, that is AB, ठीक है। ट्रायंगल है ABC, तो बेस लाइन 80 mm का, और अब हमें इसका अल्टीट्यूड हमें यहाँ पे शो करना है। ट्रायंगल का अल्टीट्यूड it means उसका हाइट वो दिया है 50 mm। तो अल्टीट्यूड जो है वो ड्रॉ करते समय आपको यहाँ पे बेस का पहले सेंटर पॉइंट ले लेना है, ठीक है। तो ये हमने बेस का सेंटर पॉइंट ले लिए 40 mm पे, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्रोटेक्टर रखेंगे। प्रोटेक्टर से यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल लेंगे, क्योंकि जो हाइट हमें शो करना है वो एग्जैक्टली परपेंडिकुलर आना चाहिए वो लाइन। और जो ट्रायंगल जो आप ये शो कर रहे हैं, ये ट्रायंगल आपको सेमी डार्क शो करना है, it means ना ज्यादा डार्क ना ज्यादा फेंट। तो ये देखिए ये हमने हाइट ले लिया है AB और यहाँ पे C, और अब ये AC और BC ये हम ज्वाइन कर लेंगे, तो इससे ये ट्रायंगल कंप्लीट हो जाएगा। तो ये देखिए हमने ट्रायंगल ABC यहां कंप्लीट कर लिया है, ये एक आइसोस्केलस ट्रायंगल है। और अब ये ट्रायंगल के बाहर से हमें पैराबोला ड्रॉ करना है, it means circumscribing the isosceles triangle, ठीक है। तो बाहर से हमें पैराबोला ड्रॉ करने के लिए अब हमें कंस्ट्रक्शन करना है। तो ये हमें parabola by rectangular method draw करना है, it means by oblong method draw करना है। तो रेक्टेंगुलर मेथड के लिए यहां पे एक रेक्टेंगल हमें क्रिएट करना पड़ेगा। तो रेक्टेंगल क्रिएट करना काफी आसान है।
उसके लिए क्या करो, ये जो ए पॉइंट है, ए पॉइंट से वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लेंगे, बी पॉइंट से वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लेंगे और ये जो सी है वहां से एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लेंगे, तो यहां पे एक रेक्टेंगल क्रिएट हो जाएगा। तो चलो ये हम कंस्ट्रक्शन करेंगे। तो ये देखिए हमने एक रेक्टेंगल यहाँ पे क्रिएट कर लिया है और अब हम यहाँ पे कुछ नेमिंग दे देंगे। तो ये हम कहेंगे बीच का जो पॉइंट है इसको हम कहेंगे ओ, और एक काम करेंगे ये जो पॉइंट है ABC हो गया तो इसको हम कहेंगे D और इसको हम कहेंगे E, ठीक है। और अब हम इसके अंदर कंस्ट्रक्शन करेंगे। तो कंस्ट्रक्शन पे हमें सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले ये AO को हम डिवाइड करेंगे। जितने पार्ट में AO को डिवाइड करेंगे उतने ही पार्ट में आपको AD को भी डिवाइड करना पड़ेगा। ये रूल है रेक्टेंगुलर मेथड यानी ही बाय ऑब्लोंग मेथड में दोनों को आपको इक्वल पार्ट में डिवाइड करना पड़ता है। अगर आप इसको 4 पार्ट में डिवाइड करेंगे तो इसको भी 4 पार्ट में डिवाइड करो, अगर आप इसको 5 पार्ट में डिवाइड करेंगे तो इसको भी 5 पार्ट में डिवाइड करना कंपलसरी है, ठीक है। तो हम एक काम करते हैं, दोनों को हम 5 5 पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है। ये हाइट है 50 mm, that is altitude 50 mm है, तो 50 mm को 5 पार्ट में डिवाइड करना आसान है। 10 10 mm का एक पार्ट होगा, यानी ही 1 सेंटीमीटर का एक एक पार्ट, तो 5 पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। और ये AO का लेंथ है that is 40 mm, क्योंकि टोटल बेस था 80 mm, तो हाफ है 40 mm, तो 40 mm को 5 पार्ट में डिवाइड करना है, तो हर एक पार्ट जो है वो 8 mm का आएगा। 40 by 5 that is 8 mm, ठीक है। तो हम आसानी से यहाँ पे डिवाइड कर सकते हैं। तो चलो ये हम डिवाइड कर लेते हैं और हम एक काम करेंगे, हम दोनों साइड में डिवाइड कर लेंगे, ठीक है। तो ये देखिए हमने हर तरफ 5 5 पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है और अब हम यहाँ पे नंबरिंग दे देंगे। तो हम इसको कहेंगे 1, then ये 2 3 4, ठीक है। और यहाँ पे भी नीचे से ऊपर जाना है 1 2 3 4, और यहाँ पे भी हम यहाँ पे नंबरिंग दे देंगे, ठीक है। और इधर से हम नंबरिंग देंगे 1 2 3 4, और यहाँ पे नीचे से ऊपर 1 2 3 4। वैसे ये जो नंबरिंग है ये आप कंटिन्यूअस भी दे सकते हैं, जैसे 4 हो गया, 5 6 7 8, आप ऐसा भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। उसके ऊपर कोई स्पेशल मार्क नहीं है कि ऐसे ही देना चाहिए या 5 6 7 8 ऐसे आपको एक्सटेंड करके देना चाहिए, इसमें कोई भी कंपल्सेशन नहीं है, ये पूरा चॉइस आपका है। तो फिलहाल हमने यहाँ पे नंबरिंग दे दिया है और अब हम यहाँ पे आगे का कंस्ट्रक्शन करेंगे। तो आगे क्या करना है, आगे अब हमें ये जो ऊपर का पॉइंट है C, ये C से 1 ज्वाइन करना है, C से 2 ज्वाइन करना है, C से 3 ज्वाइन करना है, C से 4 ज्वाइन करना है। तो चलो अब ये हम ज्वाइन करेंगे। लेकिन आपके मन में एक कंफ्यूजन होगा, वो ये कि इसके पहले जो हमने रेक्टेंगुलर मेथड के जो 3 प्रॉब्लम लिए थे उसमें हमने सिर्फ एक ही साइड में डिवाइड किए थे, सिर्फ हमने लेफ्ट साइड में डिवाइड किए थे, राइट साइड में हमने डिवाइड नहीं किए थे। लेफ्ट साइड में डिवाइड करके यहाँ पे हमने cross section points find out किए थे, फिर वो क्रॉस सेक्शन पॉइंट से हमने हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ किए थे और फिर इधर के डिस्टेंस हमने उधर मार्क किए थे। ये हमने इसके पहले के तीनों प्रॉब्लम में किए थे। लेकिन यहां पे हम जो है आपको दूसरा तरीका बता रहे।
जिसमें आपको दोनों साइड में कंस्ट्रक्शन करना है। वो इसलिए हम बता रहे हैं क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट बुक्स में डिफरेंट डिफरेंट दिया है। कुछ बुक्स में सिर्फ एक ही साइड में कंस्ट्रक्शन करा के दिया है, तो कुछ बुक्स में दोनों साइड में कंस्ट्रक्शन करा के दिया है। एक साइड में कंस्ट्रक्शन करके पैराबोला कैसे बनता है वो हमने इसके पहले के तीनों प्रॉब्लम में बताया। तो यहाँ पे हम दोनों साइड में कंस्ट्रक्शन करके पैराबोला कैसे बनाते हैं वो हम आपको बता रहे हैं, क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हमें कमेंट करके पूछते हैं कि सर हमारे कॉलेज में दोनों साइड में कंस्ट्रक्शन करके पढ़ाए हैं, तो कुछ स्टूडेंट्स लोग कहते हैं कि सर हमारे कॉलेज में सिर्फ एक ही साइड में कंस्ट्रक्शन करा है। तो इसलिए हम आपको दोनों मेथड बता रहे हैं, तो दोनों मेथड आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे हमने दोनों साइड में यहाँ पे डिवाइड कर लिया है और अब जैसा हमने कहा अब हमें यहाँ पे लाइंस ड्रॉ करना है। तो ये C से 1, C से 2, C से 3, C से 4 हमें लाइन ज्वाइन करना है और ये जो लाइंस है ये आपको फेंट पेंसिल का यूज करके ड्रॉ करना है। फेंट पेंसिल आपको 4H number या 2H number का यूज करना है और डार्क कंस्ट्रक्शन के लिए आप H या HB pencil का यूज कर सकते हैं। तो देखिए ये हम लाइंस यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं। ये देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे C4 join करेंगे। देखो ज्वाइन किए, बिल्कुल इसी तरह से C3, C2, C1 हमें इधर भी ज्वाइन करना है और उधर भी ज्वाइन करना है। तो ये देखिए हमने यहाँ पे C1, C2, C3, C4 हमने दोनों साइड में यहाँ पे लाइंस बना के रखे हैं, ठीक है। और अब इतना होने के बाद ये जो नीचे में जो 1 2 3 4 है यहां से आपको वर्टिकल लाइंस ड्रॉ करना है, ठीक है। दोनों साइड में 1 2 3 4 से सिर्फ वर्टिकल लाइंस ड्रॉ करो पैरेलल टू the height, ठीक है। तो चलो हम ये ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये देखिए हमने सभी प्रकार की लाइंस जो हमने आपको बताए थे वो हमने यहाँ बना लिए हैं और अब हमें यहाँ पे क्रॉस सेक्शन पॉइंट मिल जाएगा। कैसे, देखो ये C1 और ये 1 यहाँ पे क्रॉस हो रहा है, देखो क्रॉस सेक्शन पॉइंट मिला। Then ये C2 और ये 2 यहाँ पे क्रॉस हो रहा है, देखो सेकंड क्रॉस सेक्शन पॉइंट मिला। C3 और ये 3 यहाँ पे क्रॉस हो रहा है, ठीक है। और C4 और ये 4 यहाँ पे क्रॉस हो रहा है, ठीक है। क्रॉस सेक्शन पॉइंट मिले। बिल्कुल ऐसे ही पॉइंट हमें राइट साइड में भी मिलने वाला है। तो ये C1 और ये 1 यहाँ पे क्रॉस हो रहा है, C2 और 2 यहाँ पे क्रॉस हो रहा है, C3 और 3 यहाँ पे, और C4 और 4 यहाँ पे क्रॉस हो रहा है। इस तरह से ये हमने क्रॉस सेक्शन पॉइंट मार्क कर लिए और अब बस ये सभी क्रॉस सेक्शन पॉइंट्स को हमें ज्वाइन करना है। तो ज्वाइन करने के बाद जो हमें कर्व मिलेगा वो क्या रहेगा, वही होगा पैराबोला। और ये ज्वाइन करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप फ्रेंच कर्व का यूज करो या तो आप फ्री हैंड ज्वाइन करो। फ्रेंच कर्व से आप बनाएंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा, उससे बिल्कुल स्मूथ कर्व आएगा, ठीक है। इतना बड़ा फ्रेंच कर्व तो अभी हमारे पास नहीं है, तो हम इसको फिलहाल फ्री हैंड यहां पे ज्वाइन कर लेते हैं। तो ये देखिए हमने सभी पॉइंट्स को ज्वाइन कर लिया है और ये एक पैराबोला ड्रॉ कर लिया है। ये बहुत अच्छा नहीं बना है, वो इसीलिए क्योंकि हमने फ्री हैंड ज्वाइन किया है, लेकिन जब आप इसको ड्राइंग बुक में फ्रेंच कर्व का यूज करके ड्रॉ करेंगे तो काफी अच्छा और स्मूथ कर्व बनेगा, ठीक है। यहाँ पे ये एक दो जगह जो है ये प्रॉपरली नहीं आया है, ठीक है। तो इसको ड्राइंग बुक में आपको जरूर ड्रॉ करके देखना चाहिए। और ये जो हमने ड्रॉ किया है दोनों साइड में कंस्ट्रक्शन करके ड्रॉ किया है, आप चाहे तो एक साइड में कंस्ट्रक्शन करके भी ये कंप्लीट कर सकते हैं। वैसे आपके कॉलेज में आपके लेक्चरर आपको जो मेथड फॉलो करने के लिए कह रहे हैं आपको वो मेथड फॉलो करना चाहिए।
ठीक है। और यहाँ पे हमने डायमेंशन भी लिख लिया है। ट्रायंगल देखो, आपको ट्रायंगल क्लियर कट दिखाई दे रहा है, ये एक आइसोस्केलस ट्रायंगल, आपको सेमी डार्क ड्रॉ करना है। जो पैराबोला है ये आपको डार्क ड्रॉ करना है और जो रेड कलर के पेन से हमने जो कुछ भी बनाया है वो आपको फेंट पेंसिल का यूज करके ड्रॉ करना है। डायमेंशन हमने लिखा है बेस that is 80 mm और altitude it means that is height 50 mm, ठीक है। तो इतना होने के बाद चलो हम एक काम कर लेते हैं, यहाँ पे टेंजेंट और नॉर्मल भी हम यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं। वैसे क्वेश्चन में टेंजेंट या नॉर्मल ड्रॉ करो ऐसा लिखा हुआ तो नहीं है, लेकिन यहाँ पे हम टेंजेंट और नॉर्मल ड्रॉ कर लेते हैं, क्योंकि अगर एग्जाम में आया टेंजेंट या नॉर्मल के साथ तो फिर आपको ड्रॉ करते आना चाहिए। इसके पहले के भी तीनों प्रॉब्लम्स में हमने टेंजेंट नॉर्मल कैसे ड्रॉ करना वो हमने बताए थे, बिल्कुल वही टेक्निक का यहाँ पे हम यूज करने वाले हैं, ठीक है। तो टेंजेंट और नॉर्मल कहाँ ड्रॉ करना ये पूरा चॉइस आपका है। चलो यहाँ पे हम पैराबोला पे कहीं पे भी एक पॉइंट ले लेते हैं, जहां आपका मन करे वहां एक पॉइंट ले लो। देखो यहां पे हमने एक पॉइंट ले लिए, देखो हमने यहां पे पॉइंट ले लिए, हमें ये पॉइंट पे टेंजेंट और नॉर्मल ड्रॉ करना है, तो हम ये पॉइंट को कहेंगे पॉइंट एम, ठीक है। जो पॉइंट पे हमें टेंजेंट और नॉर्मल ड्रॉ करना है वो पॉइंट को हम कहेंगे यहां पे पॉइंट एम, ठीक है। और अब क्या करना है, जो पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ करना है वहां से आपको पैरेलल टू the base एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करना है। बेस को पैरेलल क्या करो, बेस को एग्जैक्टली पैरेलल ये एम पॉइंट से एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करना है। और ये कहां तक ड्रॉ करना है, ये देखो जो हाइट आपने जो बनाया है ये हाइट वाली लाइन पे जहां पे ये देखो यहां पे टच होना चाहिए, ठीक है। यहां से हमने हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ की, हाइट वाली लाइन पे यहां पे टच हो गई, ठीक है। और ये पॉइंट को हम नाम दे देंगे that is M dash, ठीक है। और अब क्या करेंगे, ये जो हाइट वाली जो लाइन है इसको थोड़ा सा ऊपर एक्सटेंड करो, ठीक है। हाइट वाली लाइन को हमें ऊपर एक्सटेंड करना है, तो ये देखिए हमने हाइट के लाइन को ऐसा ऊपर एक्सटेंड किए, ठीक है। और अब ये पॉइंट जितना नीचे है उतना ही हमें ऊपर मार्क करना है, और ये करने के लिए आपको यहाँ पे कंपास का यूज करना है। तो ये हमने कंपास ले लिए, कंपास में ये देखो ये जो पॉइंट है सी, सी से एम डैश, ये सी से एम डैश का लेंथ आपको कंपास में ले लेना है। तो ये देखिए ये हमने सी से एम डैश का लेंथ कंपास में ले लिए, ठीक है। ये एम डैश जितना सी से नीचे है उतना ही हमें ऊपर मार्क करना है। तो ये कंपास का सेंटर हमें सी पॉइंट पे रखना है और पॉइंट हमें ऊपर मार्क करना है। तो ये देखिए हमने ऊपर यहाँ पॉइंट मार्क कर लिए, और ये जो हमने ऊपर पॉइंट मार्क किया है ये पॉइंट को हम कहेंगे that is M1 dash, ठीक है। नेमिंग आप कुछ भी दो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, सिर्फ समझाने के लिए है। तो हमने इसको नाम दे दिया M1 dash. और अब क्या करना है, ये पॉइंट M1 dash और ये M को हमें ज्वाइन करना है, ठीक है। तो ये देखिए हमने M और M1 dash को ज्वाइन कर लिया है, और ये जो हमने बनाया है ये डार्क बनाया है और यही है टेंजेंट, हमने इसके ऊपर लिख लिया है टेंजेंट, और यहाँ पे हमने एरो भी दिया है। वैसे अगर आपके कॉलेज में एरो देने के लिए कह रहे हैं तो आपको एरो देना है, नहीं तो आप सिंपल एक लाइन बनाएंगे तो भी चलेगा, ठीक है, बिना एरो वाला। तो फिलहाल टेंजेंट तो बन गया, लेकिन अब बचा है नॉर्मल। तो नॉर्मल हमें कैसे ड्रॉ करना है, देखो ये M point पे और ये टेंजेंट पे एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करना है, वही हो जाएगा नॉर्मल। तो परपेंडिकुलर के लिए हम यहाँ पे प्रोटेक्टर लेंगे, प्रोटेक्टर से यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल लेंगे M point पे, ठीक है। प्रोटेक्टर का जो 0 डिग्री है वो आपको टेंजेंट पे सेट करना है, तो ये देखिए, ये हम टेंजेंट पे हम 0 डिग्री सेट करेंगे और यहाँ पे M point पे एक परपेंडिकुलर यहाँ पे एंगल ये हमने मार्क कर लिए। तो ये एंगल पे हम ये जो लाइन बनाएंगे वही हो जाएगा नॉर्मल। तो ये देखिए, ये हम बना रहे हैं, ये है normal exactly perpendicular to the tangent. हम इसके ऊपर लिख लेंगे नॉर्मल। तो फाइनली हमने टेंजेंट और नॉर्मल बना लिए और सॉल्यूशन यहीं पे कंप्लीट हो गया। टेंजेंट और नॉर्मल अगर आपको एग्जाम में ड्रॉ करने के लिए आए तो आपको ऐसे ही ड्रॉ करना है। तो ये सॉल्यूशन यहाँ पे जो बना है ये आपको अपनी ड्राइंग बुक में भी ड्रॉ करके देख लेना चाहिए। उम्मीद करते हैं कि ये पूरा सॉल्यूशन आपको समझ में आया होगा। ये था parabola by rectangular method, ये टॉपिक का प्रॉब्लम नंबर 4। इसके पहले जो हमने इसके 3 प्रॉब्लम्स लिए थे वो भी आपको स्टडी कर लेना चाहिए और इसके आने वाले वीडियोज में हम इसके और भी नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स कवर करेंगे ताकि इसकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.